दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सिर्फ 10 पोस्ट के अंदर Google AdSense का अप्रूवल ले सकते हो, वो भी प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, उनका हमने ब्लॉग कस्टमाइज किया था, यानी थीम वगैरह सब कुछ सेट करके दी थी। उन्होंने सिर्फ 10-11 आर्टिकल लिखे थे और उनको एक दिन के अंदर अंदर ही Google AdSense का अप्रूवल मिल गया। अब आप लोग सोच रहे होंगे भाई ऐसा कैसे हो गया। मैं आपको एक चीज बता दूं, मेरे साथ जितने भी लोग जुड़े हैं, बहुत सारे लोग कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने, एक बंदा ऐसा है जिसने 800 पोस्ट लिख दी लेकिन अप्रूवल नहीं मिला, एक बंदा ऐसा है जिसको 3 साल हो गए लेकिन अप्रूवल नहीं मिला। तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप वो चीजें बताऊंगा जिनको अगर आपने फॉलो कर लिया ना तो आपको Google AdSense खुद अप्रूवल देगा, आपको उसके पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको एक बार रिव्यू में भेजना है और आपको फट से AdSense का अप्रूवल मिल जाएगा। बस इन टिप्स को फॉलो कर लेना, चाहे ब्लॉगर पे हो चाहे वर्डप्रेस पे हो, जिस भी प्लेटफॉर्म पे ब्लॉगिंग कर रहे हो, AdSense का अप्रूवल आपको इतनी आसानी से मिल जाएगा कि आप कहोगे वाह राहुल भाई मजा आ गया। तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिना स्किप किए देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको वो पॉइंट्स प्रैक्टिकली बताने वाला हूं जिनको फॉलो करके आप Google AdSense का अप्रूवल आसानी से ले सकते हो।
तो दोस्तों ये है वो ब्लॉग जिसके बारे में मैं आपको बता रहा था, जहाँ पे 10 पोस्ट के अंदर Google AdSense का अप्रूवल मिला है। तो ये वीडियो बनाने में थोड़ा सा लेट हो गया मैं, 30 सितंबर को AdSense का अप्रूवल मिल गया था, उसके बाद एक दो पोस्ट और डली है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे AdSense की ऐड चल रही है, ये ऐड आ रही है यहाँ पे और ये ऐड आ रही है। तो आपने देख लिया कि AdSense की ऐड चल रही है। अगर हम इस पर पोस्ट देखेंगे तो इस पर इतनी ज़्यादा पोस्ट नहीं है, आप चेक कर सकते हो, और 3-4 पोस्ट तो इसमें बाद में डली है। मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे अप्रूवल मिलेगा। सबसे पहली चीज़, अगर आप इस वेबसाइट को देखोगे, यहाँ पे जो इसकी थीम है बहुत ही सिंपल है और ये हमने कस्टमाइज़ करी थी। आप देख सकते हैं सारी कैटेगरीज ऊपर दिख रही हैं। अगर आप इसको छोटा करते हो तो मोबाइल पे भी काफ़ी क्लीन दिख रही है और यूज़र अगर इस पे कोई आता है तो उसको आसानी से पता लग जाएगा कि इस वेबसाइट पे क्या-क्या मिलने वाला है, जिसको हम बोलते हैं कैटेगरीज। यहाँ पे भी कैटेगरीज हैं सारी, यहाँ पे भी कैटेगरीज हैं और देखने में काफ़ी सिंपल थीम है। आप देख सकते हो बहुत ही सिंपल है। अगर हम कोई भी आर्टिकल इसका ओपन करते हैं, यहाँ पे ऐड आ जाती है गूगल की और आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइटल आ रहा है, देन डिस्क्रिप्शन, इस तरीके से यहाँ पे प्रॉपर एक वे में आर्टिकल लिखा हुआ है। हर एक आर्टिकल में इमेजेस यूज़ करी गई हैं। आप ये चीज़ देख रहे हैं ना कि हर एक आर्टिकल में काफ़ी सारी इमेजेस यूज़ करी गई हैं। तो ये चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ हो गई थीम। आपको जो थीम इंस्टॉल करनी है काफ़ी ज़्यादा क्लीन होनी चाहिए। अब जैसे कि ये वर्डप्रेस की थीम है तो ये आप देख सकते हो जनरेट प्रेस थीम है ये। अगर किसी को generate press theme cheap price में चाहिए वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है, प्रीमियम थीम आपको मिल जाएगी। अगर जो लोग ब्लॉगर पे वर्क कर रहे हैं, ब्लॉगर के लिए बता देता हूँ, ब्लॉगर के लिए ये सबसे अच्छी थीम है जो कि काफ़ी क्लीन है। और भी जो मैंने बताई है इससे पहले वो भी अच्छी हैं, तो ये भी देखो काफ़ी क्लीन थीम है अगर आप ब्लॉगर पे वर्क कर रहे हो तो यहाँ पे देखो आप इस थीम को यूज़ कर सकते हो। वर्डप्रेस पे जनरेट प्रेस अच्छी है। तो आपकी जो थीम है ना वो इस तरह की क्लीन होनी चाहिए। दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान में रखना है, यहाँ पे जैसे ये शेयर बटन्स लगे हुए हैं, बहुत सारे लोग इग्नोर करते हैं। आपको अपने ब्लॉग पे शेयर बटन्स भी जरूर लगाने हैं, जिससे आपका किसी को पोस्ट अच्छा लगता है तो सोशल मीडिया पे शेयर कर सके। गूगल इस चीज़ को नोटिस करता है, आप इन छोटे-छोटे पॉइंट्स पे ध्यान नहीं देते हो तो शेयर बटन्स जरूर लगाने हैं। ब्लॉगर पे कैसे लगाने हैं उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप वो वाला वीडियो देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वर्डप्रेस पे एक प्लगइन होता है और उसको लगाकर ऐड this plugin है, आप अपने ब्लॉग पे ये एक क्लिक में लगा सकते हो। तो ब्लॉगर और वर्डप्रेस दोनों का बता दिया आपको, ये सोशल बटन्स लगाने हैं। तीसरी चीज़ जो हम पेजेस बनाते हैं वो आपको देखो, ये पांचों पेजेस आपके ब्लॉग पे होने चाहिए, अबाउट, कॉन्टैक्ट, डिस्क्लेमर, प्राइवेसी और टर्म्स, ये पांचों पेजेस आपके ब्लॉग पे होने चाहिए कंपलसरी। इसके अलावा जो चौथी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जैसे कि आर्टिकल्स होते हैं, आर्टिकल में आपको क्या करना है, बहुत सारे लोग स्टार्टिंग में ही अपने टाइटल को कॉपी पेस्ट कर देते हैं। जैसे कि ये टाइटल है, इसी को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देंगे। आपको ये काम नहीं करना है, आपको टाइटल एक बार देना है, उसके बाद अपने आर्टिकल को लिखना है और आर्टिकल को थोड़ा लंबा लिखना है, इमेजेस का यूज़ करना है, वीडियोस का यूज़ करना है, प्रॉपर देखो इस तरीके से आर्टिकल लिखना है, कॉपी पेस्ट नहीं करना है, खुद से आर्टिकल लिखना है। अगर आप इस आर्टिकल को देखोगे प्रॉपरली यहाँ पे इमेजेस को यूज़ किया गया है, बीच में एड्स भी आ रही हैं। अगर आपके पास एड्स नहीं है कोई इशू नहीं है, लेकिन आपको इमेजेस वगैरह एक आर्टिकल में 4-5 यूज़ करनी है और खुद से आर्टिकल लिखना है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है मैं देखता हूँ, अगर आप लोगो देखोगे, यहाँ पे जो इस वेबसाइट का लोगो है वो यहाँ पे डिज़ाइन किया हुआ है और यहाँ पे वो काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो आपको लोगो डिज़ाइन करना है। बहुत सारे लोग ये नहीं करते हैं, उल्टा सीधा छोटा मोटा लोगो बना देते हैं और AdSense के लिए अप्लाई कर देते हैं। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं जिनको आप लोग इग्नोर कर देते हो और मेहनत करने के बाद भी फिर अप्रूवल नहीं मिलता। तो आपको अपनी वेबसाइट पर एक लोगो बना के लगाना है। जिन लोगों को नहीं आता बनाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको देखकर आप बनाना सीख सकते हो।
तो गाइज ये थे कुछ पॉइंट्स, मैंने आपको प्रूफ भी दिखा दिया इस वेबसाइट का कि 10 से 11 यहाँ पे पोस्ट है सिर्फ, और एक पोस्ट यहाँ पे अभी रिसेंट ही डला है। और जब इस पे AdSense का अप्रूवल मिला था तो टोटल 10 पोस्ट थे इस पे। तो आपने देख लिया 10 पोस्ट में भी AdSense का अप्रूवल मिलता है। और जो जो पॉइंट्स मैंने आपको बताया अगर उनको फॉलो करोगे तो भाई आपको भी मिल जाएगा। Google AdSense किसी के साथ भेदभाव नहीं करता। अगर आप ये काम करते हो, इन चीज़ों को फॉलो करते हो तो आपको क्यों नहीं मिलेगा। इन चीज़ों को ध्यान रखना। अगर कोई दिक्कत आ रही है ब्लॉगिंग से जुड़ी तो बता देना। इस वीडियो में इतना ही, छोटी सी वीडियो थी, आपके साथ शेयर करना था कि भाई ऐसा भी होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग डिमोटिवेट हो रहे हैं, AdSense का अप्रूवल नहीं मिल रहा, तो मैंने सोचा प्रैक्टिकली दिखा देता हूं, अगर आप ये चीजें करते हो तो हो जाएगा। तो मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, मेहनत करनी मत छोड़ना। जो प्रॉब्लम्स आएंगी आपका भाई खड़ा है, सॉल्व करवा देगा और एक दिन आपको ब्लॉगर बना के ही छोड़ूंगा। तब तक के लिए ध्यान रखना, बाय बाय।